आज हम एक छोटी सी कहानी से जानेंगे मन की उस एक शक्ति के बारे में जिसमें एक कण मात्र को चख कर पता लगाया जा सकता है कि इस कण में क्या क्या कौन कौन सी चीज़ कितनी कितनी मात्रा में लेकर बनाई गई है। एक बार रोम के बादशाह ने भारत के राजा के पास एक काजल देकर भेजा और कहलवाया कि ये काजल बहुत ही मूल्यवान है, शक्तिशाली है, इससे अंधापन दूर होता है, अंधे की आंख की रोशनी वापस आ जाती है इसको आंख में डालने मात्र से। बादशाह परीक्षा लेना चाहता था कि भारत में कोई बुद्धिमान आदमी है भी या नहीं। यदि बुद्धिमान नहीं है तो उस देश पर हमला करके उसको सरलता से जीता जा सकता है। दूत काजल लेकर भारत आया, राजा के पास पहुंचा और बादशाह की बताई हुई सारी बातें बोल दी। राजा ने सोचा, सुरमा थोड़ा है यानी काजल थोड़ा है, किस किस को दिया जाए, नगर में अंधे बहुत है, इतना सा सुरमा है कि वो केवल दो आंखों को रोशनी दे सकता है। तो राजा को अपने बूढ़े प्रधानमंत्री की याद आई, क्योंकि वो बहुत ही बुद्धिमान और दूरदर्शी था। किसी कारण से वो अंधा हो गया था, इसलिए वो अपने घर पे विश्राम कर रहा था। राजा ने उसे बुलाया और बोला कि मेरे पास ये थोड़ा सा काजल है, इसे लो और अपनी दोनों आंखों में डाल दो। आंखों में डालते ही तुम्हारी दोनों आंखों की रोशनी वापस आ जाएगी। प्रधानमंत्री ने वो काजल अपनी एक आंख में डाला। आंख में डालते ही उसकी आंखों की ज्योति वापस आ गई, पर जो बचा हुआ काजल था उसे दूसरी आंखों में दूसरी आंख में डाले बिना उसने अपनी जीभ पर रखा और उसे चख लिया। चखते ही उसे सारी चीज़ें पता चल गई कि इस चीज़ में क्या-क्या मिलाया हुआ है, किस-किस अनुपात में डाला गया है। ये देखकर राजा ने कहा कि तुमने दोनों आंखों में क्यों नहीं डाला, एक में डाला और एक से तुमने चख लिया। प्रधानमंत्री ने कहा कि मैंने इसलिए चखा ताकि इस काजल में डाली हुई सारी चीज़ें मुझे पता चल सके और उसके द्वारा मैं यहाँ पर ही काजल बनाकर बहुत से अंधे लोगों की आंखों की रोशनी लौटा सकूं। अगर मैं बचा हुआ काजल दूसरी आंख में डाल देता तो मेरी आंखों की रोशनी तो आ जाती, पर नगर में जो इतने अंधे हैं उनको कुछ भी लाभ नहीं मिल पाता। अब अब जबकि मैंने इसके अंदर की सारी चीज़ें चख कर पता कर ली है, तो मैं इसी तरह से कई काजल बनाकर कई लोगों की आंखों की रोशनी वापस लौटा सकता हूँ। अपनी एक आंख के साथ लाखों लाखों हजारों लोगों को ज्योति दे सकूँगा।
मंत्री घर आया, काजल बनाया और रोम से आए हुए दूत को एक डिब्बा देते हुए कहा, जाओ अपने बादशाह से कह देना कि ऐसा काजल जितना चाहो हम यहाँ से दे सकते हैं। दूत रोम पहुँचा, बादशाह को सारी बात बताई। बादशाह ने सोचा, जहाँ ऐसे बुद्धिमान आदमी बसते हैं उस देश पर आक्रमण करना यानी पराजित होने जैसा है। तो इस तरह से हमारे मन में अद्भुत शक्ति होती है। बस मन की क्षमता को अभ्यास के द्वारा, साधना के द्वारा विकसित करने की ज़रूरत है। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।